किसी ने सही ही कहा है, अमीर के घर पर बैठा कौवा भी मोर नज़र आता है, एक गरीब का भूखा बच्चा सबको चोर नज़र आता है। आज मैं बिल्कुल भी आपको स्वागत, आपका स्वागत नहीं करूँगा या फिर कुछ ऐसा वैसा नहीं बोलूँगा, मतलब कि स्वागत है या फिर ये है वो है। बस आज मैं अपने मन का गुस्सा, जो गुस्सा है मन में, वो सब निकालना चाहता हूँ। जब भी आप जानते हैं, जब भी स्टूडेंट स्टूडेंट सब प्रोटेस्ट करते हैं, विरोध करते हैं सरकार के ख़िलाफ़, तब ये लोग, तब ये लोग जो मेढक लोग हैं, ये सब कुछ ना कुछ नया पैतरा आजमाते हैं। कुछ दिन पहले इन्होंने सीईटी लाया, अब जब स्टूडेंट विरोध कर रहे हैं तो ये नया पैतरा क्या आजमा रहे हैं। कल शाम को इन्होंने एक नोटिस डाल डलवा दिया, एसएससी के थ्रू एक नोटिस डलवा दिया कि एसएससी अब एसएससी जो है अब रिजल्ट डिक्लेयर करेगी, अक्टूबर सितंबर तक रिजल्ट डिक्लेयर कर देगी। दोस्तों आप शाम कल शाम को ही नोटिस आया। मतलब ये हम सबको चूतिया बना रहे हैं, एकदम बेवकूफ़ समझ रहे हैं, कुछ ना कुछ नया चीज़ डालते रहते हैं। हम जब भी विरोध करें या कुछ ना कुछ करेंगे, देखिए अभी कुछ दिन पहले इन्होंने बिहार बिहार एसआई का बिहार एसआई का इन्होंने फॉर्म लाया, मतलब वैकेंसी लाया, लेकिन इन्होंने बिहार पुलिस का, क्या आप जानते हैं बिहार पुलिस का इन्होंने अभी तक एग्ज़ाम क्लियर नहीं करवाया। बिहार पुलिस का अभी तक एग्ज़ाम क्लियर नहीं है, उससे पहले ही आ, मतलब रिजल्ट नहीं आया दोस्तों, रिजल्ट एग्ज़ाम की बात कर रहा हूँ मैं, रिजल्ट क्लियर नहीं हुआ अभी, उससे पहले ही इन्होंने बिहार पुलिस बिहार एसआई का वैकेंसी ला दिया। क्यों? क्योंकि दोस्तों बिहार में चुनाव होने वाला है साहब, ये अलग अलग पैतरे आजमाते हैं, एक्चुअली ये हमें चूतिया समझते हैं। दोस्तों बस मैं यही बोलूँगा, दिल में और मन में जो आग लगी है उसे बुझने ना दो। कमेंट एकदम करते रहो, ट्विटर पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, हर जगह। ये आग बुझनी नहीं चाहिए, इस एकदम कमेंट सेक्शन को भर दो तुम लोग, रुकना नहीं चाहिए। इन्हें इनका औकात दिखाने का इससे बेहतरीन मौका कभी नहीं मिलेगा। ये हम सबको एकदम उल्लू समझ बैठे हैं, चूतिया समझ बैठे हैं। जब मन करे तब इधर कर लिया, जब मन करे तब उधर कर लिया। तो फ्रेंड्स एकदम कमेंट करते रहें, रुके ना। और हम आप हमारा और आपका सपोर्ट और भी बड़े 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 लोग और बड़े बड़े सर लोग कर रहे हैं, तो बिल्कुल भी ना रुकें, यूट्यूब पर ट्विटर पर कमेंट करते रहें। चलिए नया अपडेट जब भी आएगा तो मैं आपको बता दूँगा, लेकिन अभी हमें चाहिए we need clean justice justice we want no more unfair work. ये अब हमें चाहिए, मतलब हमें बिल्कुल भी अन्याय नहीं होना है, अन्याय नहीं होने देना है, और हमें एक अनफेयर वर्क चाहिए, अनफेयर फैसला चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।